Hello everyone, welcome to my channel. अभी हम यहाँ पे बात करेंगे कि RBI Assistant की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, कौन से सोर्सेज से आपको पढ़ना है, कौन सी बुक पढ़नी है और कैसे पढ़ना है। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये जो भी हमारे RBI Assistant के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो हम यहाँ पे बात करेंगे सबसे पहले बिगनर्स की कि बिगनर्स को कुछ चीज़ें हैं जो बिल्कुल अवॉइड करनी है, वो क्या है। जैसे कि इस समय आप कहीं घूमने जा रहे हो, आ रहे हो, जा रहे हो, कोई आ रहा है, या फिर आप पढ़ रहे हो, पढ़ते समय भी आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए कि कौन क्या कर रहा है, कोई आ रहा है, नहीं आ रहा है, कोई इन सब चीज़ों से आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंसंट्रेशन पे करना है। फिर ये थर्टी डेज जो है ना, ये जो हमारे पास थर्टी डेज है, इसमें आपको ये पूरे पूरे सिर्फ अपने पर्सनली स्टडीज़ के लिए ही देना है। बाकी आप मोबाइल भी कम यूज़ करो, यूज़ करो तो सिर्फ अपनी स्टडी के लिए करो। कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं और ध्यान देने हैं कि आपको ये थर्टी डेज जो मिले हैं, फोर वीक्स, इसमें आपको अगर सेलेक्ट होना है तो अभी पूरा दिन रात एक करके आपको स्टडी करना होगा। तो यहाँ पे हम बात करेंगे बिगनर्स के लिए सबसे पहले उनका सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए, उन्हें का सिलेबस कंप्लीट करना है, फिर उनको प्रैक्टिसेस करने हैं topic wise, previous year questions लगाने और फिर मॉक टेस्ट। ये फोर कीवर्ड्स हैं जो आपको याद रखने हैं अपनी प्रिपरेशन के समय। अब हम यहाँ पे बात करेंगे कि आपके सोर्सेज क्या-क्या होने चाहिए। सोर्सेज की हम बात करें तो आप क्वांट के लिए राकेश यादव सर के जो क्लास नोट्स आते हैं आप उससे कर सकते हो। english में जो वॉल्यूम फर्स्ट आती है नीतू मैम की, आप उससे ग्रामर के रूल्स पढ़ सकते हो, या फिर अगर आपके पास एस पी बख्शी बुक है तो वो भी बहुत अच्छी बुक आप उससे कर सकते हो। बाकी जीए के लिए आप ये लूसेंट की बुक आती है, आप इससे पढ़ सकते हो। ये लूसेंट की बुक आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा है लूसेंट जनरल नॉलेज, ये लूसेंट की बुक आप यूज़ कर सकते हो। ये लूसेंट की बुक जो है वो बहुत अच्छी है, इसको आप यूज़ कर सकते हो। ये लूसेंट की बुक बहुत अच्छी है, इसको आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो। ये लूसेंट की बुक आपको बहुत हेल्प करेगी पढ़ने में। फिर हम बात करेंगे कि स्पीडी आती है, एक स्पीडी बुक आती है करंट अफेयर्स की, आप देख सकते हो स्पीडी बुक ये लिखा हुआ है, स्पीडी पब्लिकेशन करंट अफेयर्स। इसमें क्या है, हमारे वन लाइनर क्वेश्चंस दिए होते हैं। इसमें हमारे इस तरीके से वन लाइनर क्वेश्चंस दिए जो कि बहुत अच्छे से हमें हेल्प करते हैं रीड करने में। इस तरीके से आप देख सकते हो कि यहाँ पर भी जैसे लिखा हुआ है twenty three, two thousand twenty three, ऐसे वन लाइनर करके ये स्टेटमेंट्स यहाँ पर दी हुई हैं। ये हिंदी में भी आती है, english में भी आती है, आप पढ़ सकते हो। लूसेंट भी हिंदी में भी आती है और english में भी आती है, आप जिसको चाहो उसको ले सकते हो। फिर हम बात करेंगे वोकैब्स के लिए एक बुक आती है वर्ड पावर मेड इजी, उससे वोकैब्स पढ़ सकते हो। जब उसको पढ़ोगे, अगर आपको कोई कीवर्ड डिफिकल्ट लग रहा है या न्यू लग रहा है तो आप उसको एक नोट में अपने मेक करके उसको लर्न कर सकते हो। फिर हम बात करेंगे स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। अब हम स्ट्रेटजी की बात कर रहे थे तो हमारी स्ट्रेटजी में हमारे यहाँ पे जो quants है उसको आपको टॉपिक वाइज कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेने, जैसे प्रॉफिट एंड लॉस उसके आपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया, फिर टाइम एंड वर्क उसके क्वेश्चंस लगा लिया, फिर अगर आपने परसेंटेज पढ़ा तो उसके अप्रॉक्सीमेशन पढ़ा, उसके एलिगेशन पढ़ा उसके, तो आपको टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करनी है। बाकी reasoning में आपको प्रैक्टिस करना है, जैसे पजल सबसे ज़्यादा आता है, सेटिंग अरेंजमेंट है, ब्लड रिलेशंस है, डायरेक्ट डायरेक्शन डिस्टेंस है, इस टाइप के क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं आपको उनको प्रैक्टिस करना है। फिर जिसमें आपको डिफिकल्टी फेस होती है फिर उनको आपको बार बार प्रैक्टिस भी करना है। कुछ ट्रिक्स और कुछ कॉन्सेप्ट्स होंगे जो आप एक जगह पे नोट डाउन कर सकते हो।
फिर english की बात करें तो english में आपको ग्रामर रूल्स आने चाहिए, आपको ग्रामर रूल्स पढ़ने होंगे। आप यूट्यूब में रानी मैम की हेल्प ले सकते हो, वो भी english ग्रामर के रूल्स बताती हैं, वो बहुत अच्छे से बताती हैं। बाकी आपको वोकैब्स भी लर्न करने पड़ेंगे। आप वोकैब्स किसी यूट्यूब टीचर को देखना चाहते हो तो वो आप पर है कि आप देख सकते हो, बट जितना आप सेल्फ स्टडी करोगे ना वो ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि आप यूट्यूब चैनल पे किसी भी टीचर का देखोगे वीडियो तो वो टाइम टेकन होगा। अगर वही आप सेल्फ स्टडी करोगे तो आप कम समय में ज़्यादा चीज़ें कवर कर पाओगे। हाँ, लेकिन अगर आपको किसी चीज़ में प्रॉब्लम फेस हो रही है तो आप किसी भी यूट्यूब चैनल की टीचर की हेल्प हेल्प लेकर आप सॉल्व कर सकते हो, but rather than you have to focus more on your self studies, क्योंकि हमारे पास टाइम कम है और हमें ज़्यादा से ज़्यादा समय पे पढ़ाई करनी, तो आप ये भी आपको होना चाहिए कि आपकी कंसिस्टेंसी हो और आप टाइम मैनेज बहुत अच्छे से कर पाओ। आपको पढ़ाई करते समय कुछ चीज़ों पे ध्यान रखना है, जैसे फोकस ऑन बेसिक्स, बेसिक्स आपको क्लियर होने चाहिए। Set daily target, daily target आपको बनाकर ही स्टडी करनी है। बिल्ड सेल्फ कॉन्फिडेंस, आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होगा कि हाँ आप कर सकते हो। और डेफिनेटली मैं भी बोलती हूँ कि जो भी इस तरीके से प्रिपरेशन करेगा श्योर है कि उसका सिलेक्शन होगा और वो अबव नाइन्टी स्कोर करेगा। स्किपिंग, आपको ये भी स्ट्रेटेजी अभी से प्रैक्टिस, जब आप मॉक टेस्ट दोगे तो आपको ये अभी चीज़ देख लेनी है, एनालिसिस कर लेना है कि जैसे कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन आता है ना तो आपको वो चीज़ बिल्कुल स्किप कर देनी है, क्योंकि पेपर में क्या होगा कि हम कभी-कभी एक क्वेश्चन करते रहते हैं, उसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है, उसकी वजह से आगे जो ईजी क्वेश्चंस होते हैं वो भी हम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जब हम आगे बढ़ेंगे ही नहीं तो हमें पता नहीं चलेगा कि शायद आगे के क्वेश्चंस हमें आ रहे हो, तो आपको स्किपिंग भी आनी चाहिए। लर्न यूजिंग ऑप्शंस, आपको ऑप्शन से देखकर भी सॉल्व करना आना चाहिए, ये भी आपको ट्रिक सीख लेनी है। फिर आपको मॉक टेस्ट पे फोकस करना है, मॉक टेस्ट देने हैं और फिर रिविजन्स भी करना है। ये कुछ कीवर्ड्स लिखे हैं मैंने, मतलब जो आपको ध्यान में रखने हैं। फिर ये जो मैं स्ट्रेटेजी बताने जा रही हूँ, इससे आप S B I clerk, L I C assistant और बाकी R B I vacancy, R R B clerk की जो भी वैकेंसी आती है उन सभी के लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। सबसे ज़्यादा आपको फोकस करना है, प्रैक्टिस करने हैं R B I assistant, R B I clerk के पी वाई क्यूज़, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी लगाने हैं। फिर अब हमारा यहाँ पे वीकली टारगेट क्या होना चाहिए वो मैं बताऊंगी। फर्स्ट वीक में क्या करना है, आपको सबसे पहले अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना है। जैसे कि कोई भी टॉपिक आपने ले लिया क्वांट में टाइम एंड वर्क, तो आपको टाइम एंड वर्क टॉपिक सबसे पहले कंप्लीट करना है, उसके कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं, उसकी ट्रिक्स सीखनी है और फिर उसी टॉपिक के आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने हैं। फिर english के आपको ग्रामर रूल सबसे पहले कंप्लीट करने हैं और फिर डेली ट्वेंटी ट्वेंटी या थर्टी थर्टी करके जितनी आपकी कैपेसिटी उस हिसाब से आप वोकैब्स भी लर्न करो। वोकैब्स के लिए जैसे आज आपने ट्वेंटी वोकैब्स लर्न किए ना, तो जब कल पढ़ोगे नेक्स्ट डे तो पहले उन ट्वेंटी वोकैब्स को रिवाइज करोगे, उसके आगे फिर और ट्वेंटी वोकैब्स पढ़ोगे। इसी तरीके से डेली आपको रिपीट करना होगा कि जैसे अब आपने ट्वेंटी ट्वेंटी सेकेंड डे आपके फोर्टी होगा, फिर जब थर्ड डे पढ़ोगे तो फोर्टी पहले रिवाइज करोगे, फिर उसके आगे ट्वेंटी लर्न करोगे। reasoning के लिए आप रीजनिंग के लिए भी यही है कि आप सबसे पहले क्या होता है, उसमें कुछ क्वेश्चंस होंगे जो आपको आते होंगे, आपको वो सिर्फ वन टाइम प्रैक्टिस कर लेना है एक बार, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको फोकस करना है जो टॉपिक्स पेपर में आते हैं और डिफिकल्ट होते हैं, जैसे पजल में आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है, सिटिंग अरेंजमेंट, नंबर सीरीज, कुछ चीज़ें हैं जो सबसे ज़्यादा फोकस करने वाली हैं क्योंकि वो टाइम टेकन होती है, कभी कभी हम लोगों को वो प्रॉब्लम कर जाती है पेपर में, तो आपको उन चीज़ों की प्रैक्टिस सबसे पहले अभी से स्टार्ट करनी है। फिर हम बात करेंगे वीक टू में क्या टारगेट होना चाहिए आपका। टॉपिक वाइज अभी भी आपको पढ़ना है, जैसे इसमें आपने क्वांट में तीन चार टॉपिक कंप्लीट कर लिए एक वीक में, तो उसी के आगे आपको फिर से वीक टू में आपको टॉपिक्स कंप्लीट करने हैं। फिर आपको यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन स्टार्ट कर देना, आपको RBI Assistant या RBI Assistant के और rrb Clerk के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं आपको उनको प्रैक्टिस स्टार्ट कर देना। जो आपने टॉपिक आप, आपने टू वीक्स में जो टॉपिक प्रिपेयर किए हैं ना उन्हीं की प्रैक्टिस करनी, मतलब कि आपने फर्स्ट वीक में जैसे टाइम एंड वर्क पढ़ा, पाइप एंड सिस्टर्न पढ़ा या रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ा, तो उसी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप सेकंड वीक में स्टार्ट कर दो लगाना। फिर आपने english में ग्रामर रूल्स पहले वीक में कंप्लीट किए थे, सेकंड में आपको पूरे कर लेने की, और जो पहले आपके बचे हुए हैं फर्स्ट वीक में ग्रामर रूल्स वो आप सेकंड वीक में कंप्लीट कर लो, फिर उसके भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाना शुरू कर दो। रीजनिंग में भी यही करना है आपको, डिफिकल्ट टॉपिक्स हैं उन पर ज़्यादा फोकस करना है, फिर जो आपको क्वेश्चंस लगता है कि हाँ ये टॉपिक्स मुझे आते हैं, आप उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाना शुरू करो, एनालिसिस करो कि आपको आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, अगर नहीं आ रहे हैं तो उनके भी कॉन्सेप्ट ट्रिक्स सीख लो। फिर आपको थर्ड वीक, फिर आपको सेकंड वीक में कुछ मॉक टेस्ट भी देना शुरू कर देना है। सारे मत दो, मॉक टेस्ट सेक्शनल वाइज दो कि आपने जो टॉपिक्स कंप्लीट कर लिए हैं सिर्फ उन्हीं के मॉक टेस्ट के क्वेश्चंस सॉल्व करो। जैसे कि सिटिंग अरेंजमेंट आपने स्टार्ट किया, ठीक है, तो रीजनिंग में, तो रीजनिंग में जो मॉक टेस्ट आप उठाओगे, फिर मॉक टेस्ट में आप सिर्फ उसी रीजनिंग, रीजनिंग के सिटिंग अरेंजमेंट वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करके देख लो। इस तरीके से आप सेक्शन वाइज भी आप मॉक टेस्ट दे सकते हो। फिर थर्ड वीक में आपका सिलेबस जो है वो लगभग और ज़्यादा कंप्लीट हो जाएगा, तो आप क्या करना कि जो सिलेबस आपने कंप्लीट किया है उसी के टॉपिक वाइज आप कॉन्सेप्ट क्लियर करके उनके क्वेश्चंस की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो। हाँ, एक चीज़ मैं बताऊँ, प्रैक्टिस आपको बुक से करनी है कि आपने जैसे कि मैंने बता रखी राकेश यादव सर के नोट्स, वो या तो आप एसएससी, अ, किरण पब्लिकेशन की जो मैथ्स की बुक आती है वो ले सकते हो, उससे आप अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थोड़े बहुत जो एसएससी लेवल के होते हैं वो तो उसमें दिए होते हैं सारे, लेकिन आप उस बुक से भी प्रैक्टिस कर सकते हो। बाकी रीजनिंग के लिए भी आप चाहो तो पिनाकल के ले सकते हो, पिनाकल की भी बुक बहुत सही होती है। आप रीजनिंग की पिनाकल या फिर एसएससी जो एसएससी क्वेश्चंस कराते हैं मेनली जो एसएससी एग्जाम में पूछता है, वैसी एक बुक दी गई है किरण पब्लिकेशन की जिसमें सारे एसएससी का कंपाइलेशन है। बट अगर आप वो बुक लेते हो तो उससे आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस दिए होते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने को मिल जाएंगे। सिर्फ इसलिए मैं बोल रही हूँ कि आप अगर किरण की पब्लिकेशन की बुक लेना चाहते हो तो मैथ्स और रीजनिंग की ले सकते हो, अदरवाइज पिनाकल की भी बुक अच्छी आती है वो भी ले सकते हो।
फिर यहाँ फोर्थ वीक थर्ड वीक में मैं बात कर रही थी कि आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया, टॉपिक वाइज आप जैसे फर्स्ट सेकंड वीक में पढ़ रहे थे वैसे ही पढ़ना है। फिर आपको english reasoning के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस स्टार्ट कर देने, फिर सॉल्व करना कि आपके डिफिकल्ट टॉपिक्स या कौन कौन से डिफिकल्ट क्वेश्चन है वो एक कॉपी में नोट डाउन कर लो कि ये चीज़ें मुझे नहीं आ रही, और फिर उन्हीं को डेली पढ़ो, उन्हीं के डेली ट्रिक्स सीखो, कॉन्सेप्ट क्लियर करो। फिर जब वो कंप्लीट हो जाए तो उनके भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको स्टार्ट कर देने हैं। फिर फोर्थ वीक में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं, मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं, और फिर एनालिसिस करना कि मॉक टेस्ट में हम मॉक टेस्ट में स्कोर, जब मॉक टेस्ट देते हैं तो उसमें स्कोर इंप्रूव नहीं हो रहा होता, तो हमें ये ध्यान रखना है कि जब हम मॉक टेस्ट देंगे तो हमें उन पे फोकस करना है टॉपिक्स पे जो हमें प्रॉब्लम फेस प्रॉब्लम कर रहे हैं, और फिर उनको या तो एक जगह आप नोट डाउन कर लो कि इन टॉपिक्स में या इन क्वेश्चंस में हमें प्रॉब्लम हो रही है, फिर उन्हीं को बार बार प्रैक्टिस करो, सीखो, क्योंकि जब तक हम वीक पॉइंट पे अपने फोकस नहीं करेंगे हमारा स्कोर इंप्रूव नहीं होगा। तो जो भी हमारे एस्पिरेंट्स हैं मॉक टेस्ट देते हैं ना कभी भी, तो उनको ये चीज़ सीखनी है कि हम मॉक टेस्ट देते हैं तो जो क्वेश्चन हमें नहीं आ रहे होते या मोस्टली जो क्वेश्चन हमें दिक्कत देते हैं, ज़्यादा टाइम लग जाता है, उनकी कैलकुलेशन समझ में नहीं आती, तो आपको वो ध्यान देना है। फिर फोर्थ वीक में जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाओगे तो उसमें भी देखना कि टाइप वाइज जो उसमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं सेक्शन वाइज वो आपको आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, जो नहीं आ रहे हैं उन्हीं टॉपिक को आपको फिर से अच्छे से पढ़ लेना है। बाकी आप मॉक टेस्ट तो डेली दो, आपको सेकंड वीक से ही मॉक टेस्ट देना शुरू कर देना है। पहले आप mock test section wise section wise करके दोगे और फिर बाद में आपको पूरा मॉक टेस्ट दे देना है थर्ड वीक से। और फिर एनालिसिस करना है कि कौन से पॉइंट्स में आपको दिक्कत हो रही है, क्या चीज़ें आपको प्रॉब्लम फेस कर रही हैं, फिर उसी चीज़ में आपको फोकस करना है। अब हम यहाँ पे थोड़ा बात कर लेते हैं यूट्यूब, क्योंकि यूट्यूब में हम लोग बहुत टाइम वेस्ट कर देते हैं। कभी कभी क्या होता है यूट्यूब में कंटेंट बहुत ज़्यादा है, हम खुद कंफ्यूज हो जाते हैं क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, इसलिए कुछ थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगी आपको। जैसे पजल के लिए आप अंकित अंकुश सर जो हैं उनका आप ये देख सकते हो, वो पजल में जो पढ़ाते हैं अगर उनके पजल के उनके कराए हुए क्वेश्चन आपने कर लिए तो वो भी आपके लिए सफिशिएंट है, आप वहाँ से ईजिली कर लोगे। बाकी मैं बताऊंगी मैथ्स के लिए आपको स्क्वायर क्यूब परसेंटेज की वैल्यू आनी चाहिए, तभी आप क्वांट में अच्छे से स्कोर कर पाओगे। फिर मॉक टेस्ट में कमेंट करना चाहूँगी, रिकमेंड करना चाहूँगी दो चीज़ें, जैसे कि ओलिव और टेस्ट बुक, इन दोनों के हमारे जो मॉक्स होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। आप चाहो तो ओलिव का मॉक दे सकते हो या फिर टेस्ट बुक का मॉक देना चाहो तो वो भी दे सकते हो। बाकी ये जो मैंने स्ट्रेटेजी बताई है इसको अगर आप फॉलो करते हो तो श्योर है कि नाइन्टी प्लस आपके स्कोर हो जाएगा। और ये आपकी SBI clerk, RRB clerk, RBI की जो वैकेंसीज निकलती हैं और जो एलआईसी असिस्टेंट निकलती हैं, सभी में ये स्ट्रेटेजी वर्क करेगी। तो please like, share and subscribe my channel, and all the aspirants who are beginner और advance, please focus on your goal, target your goal, you have to achieve and get selected this year only. Thank you for watching my channel. Please subscribe, जिससे कि मैं और भी ज़्यादा आपको यूजफुल वीडियोस प्रोवाइड कर सकूँ। Thank you.